नमस्कार फ्रेंड्स, मेरी yummy rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं मसूर दाल की बरी की रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत आसान तरीके से ये बन जाता है। 10 से 15 मिनट का टाइम लगता है और सब्ज़ी से कुछ अलग खाना हो तो इस तरह की बरी घर में बना सकते हैं और बाज़ार से काफ़ी शुद्ध तरीके से तैयार होता है और टेस्ट भी अपने हिसाब का होता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें मेरे तरह से और पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमने मसूर दाल लिया है 300 ग्राम की मात्रा में। इसे दो तीन पानी से अच्छी तरह से धो लेते हैं पहले। उसके बाद हम इसमें बराबर मात्रा में पानी डाल के और फूलने के लिए रेस्ट पे रख देंगे, जो दो से तीन घंटे भी रख सकते हैं और एक घंटा में भी ये फूल के तैयार हो जाता है। तो हम दो घंटे के बाद इसे लिए हैं, ये फूल के अच्छी तरह से तैयार हो गया है। बहुत जल्दी फूल जाता है ये। तो देखिए ये इस तरह का फूल के तैयार हो गया है। अब इसे हमें पीसना है। तो मिक्सी के जार में हम इसे डालेंगे। पानी को निकालते हुए हमें डालना है। पानी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, नहीं तो बड़ी को सुखाने में बहुत टाइम लगेगा। कम पानी होगा तो जल्दी सूख के तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से हम दाल को मिक्सी के जार में डाल देते हैं। वन टीस्पून हम इसमें साबुत धनिया, वन टीस्पून कसूरी मेथी, वन टीस्पून सौंफ और एक लाल मिर्ची हम इसमें ऐड करेंगे। आप अपने हिसाब से कोई भी मसाला और डाल सकते हैं और उसे और भी अच्छा अपने हिसाब का बना सकते हैं। हमने इसे पीस लिया है। अब इसे एक बड़े से बर्तन में निकाल लेते हैं। इसे हमें फ्लफ़ी बनाना है। तो फ्लफ़ी बनाने के लिए इसे सिंपल तरीके से हाथ से यूँ यूँ घुमाएँगे। तो इसे घुमाने में हमें तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा और ये बहुत बढ़िया फ्लफ़ी बन जाएगा। फ्लफ़ी बनाने के लिए ना बेकिंग सोडा डालना है, ना बेकिंग पाउडर, बस सिंपल इस तरह से हमें घुमाना है। दो से तीन मिनट, चार मिनट का टाइम लगेगा और बहुत बढ़िया हमारा ये फ्लफ़ी बड़ी तैयार होगा। और जब ये सूख के तैयार होगा और इसकी सब्ज़ी बनाएँगे तो इसके अंदर बिल्कुल रस भर जाएगा और बहुत बढ़िया बड़ी बनेगा। तो मसाला तो हमने काम चलाओ इसमें बहुत अच्छा डाला है और जब बड़ी की सब्ज़ी बनाएँगे तो बहुत टेस्टी और फ्लफ़ी बनेगा। तो इस तरह से हम इसे चेक कर लेते हैं। पानी के अंदर इस तरह से डालेंगे और वो अगर ऊपर आ गया तो आप समझिए कि ये मेरा हमारा बली, बरी है जो काफ़ी फ्लफ़ी बन के तैयार होगा। तो इस तरह से हमारा दाल बिल्कुल तैयार हो गया है, दाल का बीठी। अब ये बड़ा सा बर्तन ले लेते हैं, उसमें एक इस तरह का प्लास्टिक बिछा लेते हैं, पॉलीथीन को कट करके, ताकि तेल लगाने की भी ज़रूरत ना पड़े और इससे बहुत इजी तरीके से हमारा ये बरी निकल जाता है। अब छोटा-छोटा पीस करके इस तरह से हम इसमें डाल लेंगे और उसके बाद इसे धूप में आप रख दीजिए, अगर धूप है आपके पास तो, और नहीं तो इसे पंखे के हवा में डाल दीजिए। ये 24 घंटे में सूख के बिल्कुल तैयार हो जाता है पंखे के हवा में भी, और धूप में तो ये बिल्कुल पूरे दिन में ही सूख जाता है, 12 घंटे में सूख जाता है।
तो देखिए इस तरह से हम एक प्लेट के अंदर इसे बना लिए हैं। अब इसे हम धूप में रख देते हैं। तो धूप में रखने के बाद पाँच से छः घंटे का धूप हमने इसमें लगा के इसे वापस हम लाए हैं। अब इसे उल्टा कर लेते हैं। तो देखिए एक तरफ़ बिल्कुल सूख गया है, दूसरी तरफ़ उल्टा कर देंगे और पाँच से छः घंटे का टाइम हम और देंगे तो ये बिल्कुल सूख के तैयार हो जाएगा और बहुत जल्दी और बहुत यमी टेस्टी हमारा बड़ी बन के तैयार हो जाएगा और हेल्दी भी बहुत। तो ये हमारा बड़ी तैयार हो गया है, आप इसे ज़रूर बनाएं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।